ग्राम जैस्वंद पुर में आगनबडी भवन पड़ा अधूरा गाउं की ही रोड हुई जर जर ग्राम उन्यों ने सरपन चेवं सस्चिप से आगनबडी बर्माने की की मांग खबर दतिया जिले के इंदर तैसील से जहां ग्राम जैस्वंद पुर में आगनबडी भवन दो साल से अधूरा पड़ा हुआ है आगनबडी कारकर्ता सुकर्ती कुस्वा के द्वारा आगनबडी एक छोटी से कमरे में संचालित हो रही है ग्रामिड जन जीतु कुस्वा एवं बुद्द सिंग जाटब का कहना है कि आगनबडी दो साल से अधूरी पड़ी हुई है आगनबडी तक रोड़ भी खड़ाब हो चुकी है जिस कारण बच्चों एवं महलाओं को आने जाने में परिसानी होती है कई बड़ बच्चे भी गर जाते हैं ग्रामिडों ने कई बड़ सरपन से सचिव एवं जनपल सीयों से सिकायद की लेकिन सिकायद करने के बाद भी अभी तक कोई भी करवाई नहीं की गई हमारी मांग है कि आगनबड़ी भवन का जल निर्मान कर कराया जाए एवं रास्ते को भी बनाया जाए जिससे हम समस्त ग्राम बास्यों को परिशानी नहीं नहीं कराया जा सका वह भी अधूरा पड़ा है छे महीने पहले तीस लाग रुपाय में डाली गई सीसी पूर्ड़ी तरह ओड़ गई है ग्रामन को निकलने में काभी परिशनी के सामना करना पड़ता है ग्राम के बुद्द सिंग जाटब ने सरपन्ज सचब उपे अंतरी पर खुलें स्टाचर का आरोप लगाया है और कहा कि सारे सबुद मेरे पास है सरपन्ज सचेब द्वारा घटिया निर्मन कराकर खना पोड़ती की गई है कई बार जनबा सीयों से लेकर कलेक्टर तक सब्सक्राइब करने के बाद भी कोई कारवाई नहीं की गई जिसकारन गिरामन को सा पंडित की रपोर्ड तो देख लेंगे क्या अब नहीं कर रहा है अम पंच है तो बोले क्या पंच है तो क्या कर लेंगे हमारा तुम कलो जा करने हो तो हम सब्सक्राइब वह ने सुनी नहीं सान जवामने अब्सक्राइक प्रवशे निकल ठुका है निकल चुका काया पीसा निकल चुका है प्योंग निकला है इस तक हाई फूर्ट पैसा नहीं जाएपिchau मैं करो जा है और रहा है तो फोलें अंक यह जो कर बंच कि तैन टीन तीन सहां थिए प्लंकालनौन यह अव क्या समस्या आंग नवाडी के बारे में है दो बार सुगी घ्राय के मकान चलती हैं अभी कहां चलती है। कितनी साल यह वर्स हो चुगी किराय के मकान में चलाते हैं। नहीं बात तो कही वार हुई लेकिन अस्वासन देते हैं लेकिन नहीं होगा कहा भी नहीं इसके बारे में कुछ बतानी सकते होगा भी या नहीं होगा